नमस्कार, मैं अजय कुमार। संस्थाएं अगर सरकार के जेब में कैद हो जाती हैं तो सरकार अपनी सार्थकता गंवा देती है। महज सत्ता पर काबिज होने वाले कुछ लोगों का समूह बनकर रह जाती है। सरकार अपने अर्थ में सरकार रहे, इसके लिए जरूरी है कि संस्थाएं पूरी ईमानदारी के साथ स्वतंत्र होकर काम करें। मोदी सरकार के दौर में यही हुआ है। चुनाव आयोग से लेकर के इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट तक और सीबीआई से लेकर के सेबी तक सबके कामकाज को उठाकर देख लीजिए। ऐसे अनगिनत उदाहरण देखने को मिलेंगे जो यह बताते हैं कि यह संस्थाएं वही करती है जो सरकार चाहती है। सबसे ज्यादा अफसोस रवैया तो सुप्रीम कोर्ट का दिखेगा। सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद रहती है कि वह न्याय के रास्ते पर चलेगी, मगर वह भी सरकार के रास्ते पर चलती हुई नजर आती है। कई जानकार यहां तक कहते हैं कि पिछले कुछ सालों में सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे फैसले और इस लहजे में सुनाए जिससे लगता है कि उन्होंने तर्क का सिरा न्याय की बजाय नरेंद्र मोदी की सत्ता से जोड़ दिया है। ऐसी दशा में अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक ढंग का आदेश आ जाए तो अप्रत्याशित किस्म का लगता है, अपने पर चर्चा करवाने की मांग भी रखता है। अडानी मामले पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने सरकार की चालाकी को सिरे से खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने अडानी-हिंडनबर्ग मामले की जांच के लिए एक्सपर्ट के नाम सील्ड कवर में यानी सीलबंद लिफाफे में लेने से इनकार कर दिया। नरेंद्र मोदी सरकार के दौरान कई मौके पर सरकार ने सीलबंद लिफाफे में जानकारी देने की बात कही और सुप्रीम कोर्ट ने उसे स्वीकार भी कर लिया, मगर इस बार सुप्रीम कोर्ट ने सरकार की सीलबंद लिफाफे में जानकारी देने की चालाकी को पूरी तरह से खारिज कर दिया। दरअसल अडानी-हिंडनबर्ग मामले में सुप्रीम कोर्ट में चार याचिकाएं दायर की गई हैं। पहली याचिका एडवोकेट मनोहर लाल शर्मा की है। इस याचिका की मांग है कि हिंडनबर्ग रिसर्च के संस्थापक नाथन एंडरसन और इनके भारतीय सहयोगियों पर एफआईआर की जाए, इंक्वायरी बिठाई जाए। अडानी ग्रुप से जुड़े लिस्टेड कंपनियों पर किसी भी तरह की मीडिया रिपोर्ट सेबी की छानबीन के बाद ही प्रकाशित हो। दूसरी याचिका एडवोकेट विशाल तिवारी ने दायर की है। इस याचिका में मांग की गई है कि हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाकर हिंडनबर्ग रिपोर्ट के आरोपों की छानबीन की जाए। साथ में यह भी मांग रखी है कि 500 करोड़ रुपए से ज्यादा कर्ज देने से जुड़ी स्वीकृत नीति की निगरानी के लिए एक स्पेशल कमेटी बनाई जाए। तीसरी याचिका में कांग्रेस नेता जया ठाकुर ने अडानी समूह के खिलाफ कई कानूनों के तहत मुकदमा चलाने की मांग की है और भारतीय स्टेट बैंक और जीवन बीमा निगम के अडानी के शेयरों में कथित रूप से बढ़ी हुई कीमत पर निवेश करने के फैसले पर सवाल उठाया है। चौथी याचिका में हिंडनबर्ग रिपोर्ट को आधार बनाकर अडानी ग्रुप से छानबीन करने की बात की गई है। 10 फरवरी को इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा था कि क्या इस मामले पर एक जांच कमेटी बनाने के सुझाव पर वह सहमत है। इस कमेटी का काम यह भी होगा कि वह भी देखे कि क्या स्टॉक मार्केट के रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में किसी भी तरह की फेरबदल की जरूरत है या नहीं।
इसी पर 17 फरवरी की सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई में केंद्र सरकार के प्रतिनिधि सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने सुप्रीम कोर्ट में यह कहा था कि वह इस पूरे मामले की एक्सपर्ट कमेटी से जांच कराने के लिए सहमत है, मगर एक्सपर्ट कमेटी में शामिल सदस्यों के नाम सील्ड कवर यानी सीलबंद लिफाफे में देने की बात कही थी। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के इस पूरे प्रस्ताव को खारिज कर दिया। लाइव लॉ के मुताबिक तीन जजों की बेंच में से जस्टिस चंद्रचूड़ ने सुनवाई के दौरान कहा कि हम आपकी ओर से सीलबंद लिफाफे में दिए जा रहे नामों को स्वीकार नहीं करेंगे। अगर हम आपके सुझाव को सीलबंद लिफाफे में स्वीकार करते हैं तो इसका सीधा मतलब होगा कि दूसरे पक्ष को पता नहीं चलेगा। लोग सोचेंगे कि यह कमेटी सरकार ने बनाई है, हम निवेशकों की सुरक्षा के लिए पूरी पारदर्शिता चाहते हैं, हम खुद एक कमेटी बनाएंगे, इससे कोर्ट कचहरी पर विश्वास की भावना बनी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सरकार को मिला यह इंकार न्याय की तराजू पर सुसंगत बैठता है। नहीं तो यह परिपाटी चल पड़ी थी कि सरकार सीलबंद लिफाफे का जाल फेंकती थी और सुप्रीम कोर्ट आसानी से उस जाल में खुद को फंसा लिया करती थी। अब थोड़ा सीलबंद लिफाफे की कहानी को भी समझ लीजिए। सील्ड कवर यानी सीलबंद लिफाफे में जानकारियां लेने और देने से जुड़ा किसी भी तरह का कानून नहीं है, मगर सुप्रीम कोर्ट के आदेश 13 के नियम 7 और इंडियन एविडेंस एक्ट की धारा 123 में इसका जिक्र मिलता है, जहां मोटी बात यह है कि अगर सुप्रीम कोर्ट या चीफ जस्टिस को लगता है कि लोकहित को देखते हुए किसी भी तरह की सूचना सार्वजनिक नहीं होनी चाहिए तो उस सूचना को कॉन्फिडेंशियल प्रकृति का मानकर सील्ड कवर में रखने का निर्देश दिया जा सकता है। मगर पिछले कुछ सालों से अदालत में सील्ड कवर का चलन चल पड़ा है। सील्ड कवर में जानकारियां देने का मकसद लोकहित की बजाय मोदी सरकार का हित बन चुका है। मौजूदा वक्त में राज्यसभा के सांसद और भूतपूर्व chief justice of India Ranjan Gogoi ने साल 2018 में सरकार को राफेल जेट मामले में राफेल जेट की कीमत और वह कीमत किस तरीके से निर्धारित की गई है, इस जानकारी को रंजन गोगोई ने सीलबंद लिफाफे में जमा कराने को कहा था। जबकि राफेल जेट भ्रष्टाचार का सबसे अहम आधार यही था कि सबको यह पता चले कि सरकार ने किस कीमत पर राफेल जेट खरीदा है। सीबीआई के भूतपूर्व डायरेक्टर आलोक वर्मा और भूतपूर्व स्पेशल डायरेक्टर राकेश अस्थाना ने एक दूसरे पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन ने इन आरोपों की जांच की थी। इसकी प्राथमिक रिपोर्ट को सुप्रीम कोर्ट ने सीलबंद लिफाफे में मांगा था। भीमा कोरेगांव मामले में यूएपीए के तहत गिरफ्तारियां हुई थी। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र पुलिस की सीलबंद लिफाफे में दी गई जानकारियों पर भरोसा किया था। कोयला घोटाला, टू जी स्कीम, जज लोया की मौत, राम जन्मभूमि मामले जैसे महत्वपूर्ण मामलों पर जानकारियां सीलबंद लिफाफे में साझा की गई थी। चुनाव आयोग ने सीलबंद लिफाफे में भारत में कितनी पॉलिटिकल पार्टियों को कितनी मात्रा में इलेक्टोरल बॉन्ड के तहत चुनावी चंदा मिल रहा है, इसकी जानकारियां सुप्रीम कोर्ट में साझा की थी।
यह सब ऐसे उदाहरण हैं जो यह बताते हैं कि यहां पर सीलबंद लिफाफे की जरूरत नहीं थी। इन मामलों में साझा की जाने वाली जानकारियां इतनी ज्यादा संवेदनशील प्रकृति की नहीं थी कि उसमें लोकहित और यह राष्ट्रहित का खतरा पहुंचता, मगर फिर भी सीलबंद लिफाफे में जानकारियां साझा की गई। एक मामले में तो भूतपूर्व chief justice of India N V Ramana ने खुलकर कहा कि कृपया करके सीलबंद लिफाफे में जानकारियां साझा मत कीजिए, हम इसे स्वीकार नहीं करेंगे। अब अडानी मामले पर फिर से लौट आते हैं। वित्तीय किस्म की धांधली को रोकने के लिए enforcement directorate, directorate of revenue intelligence, security exchange board of India जैसी रेगुलेटरी संस्थाएं पहले से ही मौजूद हैं। यानी पहले से ही ऐसी व्यवस्था मौजूद है जो अगर ईमानदारी से काम करती तो अडानी ग्रुप की धांधली बहुत पहले ही रुक जाती। हिंडनबर्ग रिसर्च ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि अडानी ग्रुप की संपत्ति तकरीबन 17 लाख करोड़ के आसपास है। जनवरी में इस रिपोर्ट के प्रकाशित होने के बाद से लेकर अब तक अडानी ग्रुप की कुल संपत्ति में 10 लाख करोड़ रुपए की गिरावट हो चुकी है। यह क्या बताता है? यह बताता है कि हिंडनबर्ग रिसर्च ने जो भी आरोप लगाए हैं, जैसे कि दूसरे मुल्क में सेल कंपनियां बनाकर स्टॉक मैनिपुलेशन कर शेयर की कीमतों को बढ़ाना, जिसकी वजह से अडानी ग्रुप की शेयरों की कीमत 85% ज्यादा है, औकात से ज्यादा कर्ज लेना, उन सारे आरोपों में दम है, जिसकी वजह से अडानी ग्रुप की पहाड़ बराबर संपत्ति भरभरा कर ढह गई। साल 2014 में अडानी ग्रुप की पूरी संपत्ति तकरीबन 16,780 करोड़ रुपए हुआ करती थी। नरेंद्र मोदी के आने के बाद से लेकर जनवरी 2023 के पहले महीने तक अडानी ग्रुप की पूरी संपत्ति तकरीबन 17 लाख करोड़ के आसपास पहुंच गई। यह कैसे हो रहा था? इस पूरे रवैये पर कई सारे खबरें छप रही थीं। उस समय भारत की वित्तीय धांधली को पकड़ने वाली संस्थाएं क्या कर रही थीं? निक्केई एशिया की फ्रेश रिपोर्ट बताती है कि अडानी ग्रुप का कुल कर्ज 3.3 लाख ट्रिलियन यानी कि 3.3 लाख करोड़ रुपए तक है और यह भारत की कुल जीडीपी का कम से कम एक फीसदी के बराबर है। अडानी ग्रुप को इतना ज्यादा लोन कैसे मिल गया? यह सारी बातें दिख रही थी। अब हालत यह है कि अडानी ग्रुप की संपत्ति कम हो गई है और वह कर्ज के जंजाल में फंसती चली जा रही है। यह सब दिख रहा था कि अडानी ग्रुप अपने मुनाफे से कई गुना ज्यादा कर्ज उठा रही है। ऐसा होने क्यों दिया गया? सेबी और आरबीआई क्या कर रहे थे? आखिरकार यह कैसे संभव हुआ कि भारत का केवल एक ग्रुप यानी अडानी ग्रुप खनन में भी है, बंदरगाह में भी है, एयरपोर्ट के कारोबार में भी शामिल हो रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के कारोबार को भी ले रहा है, डाटा सेंटर में भी है, टेलीकॉम सेंटर में भी है, सोलर एनर्जी, पानी, हाइड्रो एनर्जी, सीमेंट, एफएमसीजी जैसे भारत के हर क्षेत्र में काम कर रहा है। ऐसा लगता है जैसे भारत में अडानी ग्रुप के अलावा कोई दूसरी कंपनी ही नहीं है। कुछ तारों को समझते चलिए तो अडानी ग्रुप के एकाधिकार की बात और समझ में आएगी। इधर अडानी ग्रुप ऑस्ट्रेलिया से कोयला मंगाना शुरू करती है।
उधर सरकार कोयला आयात शुल्क खत्म कर देती है, अडानी ग्रुप ग्रीन हाइड्रोजन का योजना बनाने का ऐलान करती है और उधर सरकार ग्रीन हाइड्रोजन पर बहुत बड़ी सब्सिडी का ऐलान करती है। इधर अडानी ग्रुप अनाज भंडारण के लिए बड़े-बड़े साइलो बनाने का ऐलान करती है और उधर सरकार ने जमाखोरी के कानून में ढील दे दिया। यह सब क्या अंधेरे में हो रहा था? सबके सामने हो रहा था। सरकारी संस्थाएं सब समझ बूझ रही थीं। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट यानी प्रवर्तन निदेशालय की वेबसाइट से पता चलता है कि संस्था का काम मनी लॉन्ड्रिंग के मामलों की छानबीन करना है। हिंडनबर्ग रिसर्च सहित पनामा पेपर और कई मीडिया रिपोर्ट से यह खुलासा हुआ कि गौतम अडानी के बड़े भाई विनोद अडानी दूसरे मुल्क में सेल कंपनियां बनाकर, यानी एक तरह की फर्जी कंपनियां बनाकर और उन फर्जी कंपनियों के जरिए अडानी ग्रुप में इन्वेस्टमेंट करवाकर अडानी ग्रुप के शेयरों की कीमत ऊंची करवा रहे हैं। तो प्रवर्तन निदेशालय ने इन आरोपों की छानबीन क्यों नहीं की? वह क्या कर रहा था? डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस की वेबसाइट से पता चलता है कि यह संस्था भारत के दूसरे मुल्कों के साथ होने वाले कारोबार पर निगरानी रखती है। इस संस्था ने ओवर इनवॉइसिंग यानी अडानी ग्रुप के भारत के बाहर से आने वाले कोयले की ऊंची कीमत दिखाने से जुड़े आरोपों को किस निष्कर्ष पर पहुंचाया? Security exchange board of India के बारे में अर्थशास्त्री जयती घोष द हिंदू में लिखती हैं कि वह दुनिया की सबसे मजबूत वित्तीय नियमन के संस्थानों में से एक है। उसे सर्च, सीजर और अरेस्ट करने का अधिकार मिला है। उसके पास अच्छा खासा सर्विलांस सिस्टम है। स्टॉक मार्केट में रियल टाइम ट्रेडिंग की उसे जानकारी मिलती रहती है। क्या इतनी पावरफुल संस्था को अडानी ग्रुप के भीतर होने वाले स्टॉक मैनिपुलेशन की जानकारी नहीं होगी? इन सब में सबसे अधिक अचरज वाली बात तो यह है कि एसबीआई, एलआईसी ने बड़ी मात्रा में अडानी ग्रुप में इन्वेस्टमेंट किया, जबकि सब कुछ साफ-साफ दिखाई दे रहा था। एसबीआई और एलआईसी को संभालने वाले कर्ता धर्ता भी साफ-साफ देख रहे होंगे कि अडानी ग्रुप की असली हालत क्या है। मगर फिर भी यह जानने के बाद भी कि आगे खाई है, आम लोगों का पैसा अडानी ग्रुप में झोंका गया। वह अडानी ग्रुप जो मौजूदा वक्त में खाई में गिरती चली जा रही है। कहने का मतलब यह है कि भारत सरकार की वित्तीय धांधली से जुड़ी जितनी भी संस्थाएं हैं, उनके पास इतनी शक्तियां हैं जिससे पता चलता है कि उनके पास अडानी ग्रुप के भीतर चल रही धांधली से जुड़ी सारी जानकारियां थीं, मगर फिर भी किसी तरह की ठोस कार्रवाई नहीं की गई। अगर ठोस कार्रवाई की भी गई तो उसे किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंचाया गया। अगर भारत सरकार की वित्तीय धांधली को संभालने वाले संस्थाओं का रवैया ऐसा है तो सरकार द्वारा सीलबंद लिफाफे में सौंपी गई एक्सपर्ट पैनल की कमेटी कैसे ठोस कार्रवाई करती? वह भी महज कोरमपूर्ति बनकर रह जाती, गवर्नमेंट अपॉइंटमेंट कमेटी बनकर रह जाती, जिस पर जनता का तनिक भी भरोसा नहीं बनता। शुक्रिया।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।